और इस बीच बड़ी खबर आपको बता दें, कोरोना के बढ़ते खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार ने सीबीएसई की 10वीं की बोर्ड की परीक्षाओं को रद्द कर दिया है। मतलब यह कि इस साल 10वीं की परीक्षा नहीं होगी, वहीं 12वीं की बोर्ड की परीक्षाएं आगे के लिए टाल दी गई हैं। इसके अलावा 12वीं की परीक्षा कराने के लिए 1 जून को बैठक होगी, जिसमें कोरोना के हालात पर चर्चा होगी और हालात सुधारने पर ही परीक्षाओं को आगे आयोजित किया जाएगा। खबर यह कि 12वीं की परीक्षाएं शुरू होने से 15 दिन पहले इसकी जानकारी दी जाएगी ताकि बच्चों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। विक्रांत हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ दिल्ली से जुड़ गए। विक्रांत,
देखिए, बिल्कुल इस समय हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली के शिक्षा मंत्री, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी। मनीष जी, दिल्ली की तरफ से आप लोग मांग कर रहे थे कि ये परीक्षाओं को रद्द किया जाए। दसवीं की परीक्षा को तो रद्द कर दिया गया, बारहवीं की परीक्षा के बारे में एक जून को समीक्षा की जाएगी। दिल्ली कैसे इस फैसले को देखती है?
हमें खुशी है कि छात्रों के हित में ये फैसला लिया गया। इससे देश के, सिर्फ दिल्ली के छह लाख नहीं, देश भर के करीब तीस लाख छात्रों को इससे राहत मिलेगी, उनके पेरेंट्स को, टीचर्स को राहत मिलेगी। सब डरे हुए थे कि अगर चार मई से अपने बच्चों को एग्जामिनेशन सेंटर भेजना होगा तो कहीं ऐसा तो नहीं कि हम जानबूझ के अपने बच्चों को कोरोना के मुंह में धकेल रहे हैं और वो वहां से कोरोना लेके लौटेंगे। ये फैसला लिया गया है, अच्छी बात है और बच्चों के हित में लिया गया है। दसवीं की परीक्षाएं कैंसिल कर दी गई हैं। ये एक अच्छा स्टेप है कि इंटरनल एग्जामिनेशंस जो हुए ऑनलाइन, पिछले एक साल में दसवीं और बारहवीं दोनों ने ऑनलाइन पढ़ाई की थी। दसवीं के बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई के आधार पर और ऑनलाइन असेसमेंट के आधार पर अब प्रमोट किया जाएगा। बारहवीं की परीक्षाएं अभी पोस्टपोन की गई हैं। ये थोड़ा सा मुझे लगता है इसको भी एक ओपन हार्टेडली सोच के और बारहवीं की परीक्षाओं को भी उसी तर्ज पर जैसे दसवीं की परीक्षाओं में मूल्यांकन, दसवीं में मूल्यांकन किया जा रहा है, बारहवीं में भी उसी तरह से मूल्यांकन किया जा सकता था। इसका फैसला भी अगर सीबीएसई ले लेता तो बारहवीं के बच्चों की भी एंग्जाइटी, उनका डायलेमा खत्म हो जाता।
लेकिन बारहवीं के बच्चों को अभी अपनी तैयारी पूरी रखनी पड़ेगी, क्योंकि कहा यह गया है कि एक जून को समीक्षा होगी और उसके बाद पंद्रह दिन का लेकिन कम से कम समय दिया जाएगा बच्चों को।
अच्छी बात है, कम से कम चार मई से हमारे बच्चों को जिस तरह से कोरोना का रेट बढ़ रहा है उस तरह से एग्जाम सेंटर्स पे नहीं जाना पड़ेगा। ये सब बच्चों के लिए राहत है। लेकिन बारहवीं के बच्चों को भी अगर इस एंग्जाइटी को खत्म करके, क्योंकि आगे उन्हें एग्जाम के बाद अपनी आगे की पढ़ाई के बारे में निर्णय लेने हैं, आगे की पढ़ाई के बारे में सोचना है, तो इंटरनल असेसमेंट्स जितने हुए, उसके ऑनलाइन क्लासेस जिस तरह से हुई, और भी बहुत सारे पैरामीटर्स थे, उनके बेस पे अगर बारहवीं के लिए भी दसवीं क्लास जैसा ही फैसला ले लिया जाता तो और अच्छा था। लेकिन फिर भी ठीक है, इसका हम स्वागत करते हैं।
आप लोग इसके बारे में केंद्र सरकार से दोबारा से कुछ अनुरोध करेंगे या रिक्वेस्ट करेंगे, क्योंकि सरकार ने भी, केंद्र सरकार ने जो राज्यों से आया था उन ज्ञापन और जिस तरीके की मांगे, एक डिसीजन उन्हीं की मांग को ध्यान में रखते हुए लिया।
पिछले चार पांच दिन से मुख्यमंत्री जी लगातार इस बात को कह रहे हैं, दिल्ली के लाखों बच्चे हमसे बात कर रहे थे, हम इसको केंद्र सरकार को कह रहे थे, तो ये छात्रों के लिए एक फैसला हुआ है, अच्छा फैसला हुआ है। इसमें अभी जो कमी है हम उसके लिए रिक्वेस्ट करेंगे केंद्र सरकार से उसको भी ठीक करें, ताकि 12वीं के बच्चों के ज़िंदगी से भी एंग्जाइटी उनकी खत्म हो, अनसर्टेनिटी खत्म हो और वो भी अपना रास्ता आगे का तय कर सकें।
मनीष जी, एक अंतिम सवाल, 12वीं के बाद क्योंकि बच्चों को अपनी स्ट्रीम वगैरह चुननी होती है, क्या आगे करना है, कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, तो उन सब के लिए भी क्या उनकी तारीखें भी आगे बढ़ाई जाएंगी? ये पूरा सिस्टम हम लोगों के पास है कि उसको उसी हिसाब से किया जाए कि छात्रों को कोई तकलीफ ना हो।
अभी कोरोना की वजह से एग्जाम आगे बढ़ाने पड़े हैं 12वीं के, तो 12वीं के बच्चों को जो और परीक्षाएं देनी थी वो भी आगे ही बढ़ानी पड़ेंगी, उसके अलावा कोई विकल्प नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया जी हमारे साथ थे, जो कह रहे थे केंद्र ने जो कदम उठाया है वो बहुत शानदार फैसला किया, लेकिन अगर 12वीं को लेकर के भी फैसला होता तो शायद एंग्जाइटी खत्म हो जाती, लेकिन 12वीं के बच्चों को अभी 1 जून तक इंतजार करना होगा, क्योंकि 1 जून को जो समीक्षा बैठक होगी उसमें आगे का फैसला किया जाएगा।
बिल्कुल, तो दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि फैसला स्वागत योग्य है, 10वीं की परीक्षाओं को रद्द करने का फैसला स्वागत योग्य है, लेकिन 12वीं की परीक्षा को लेकर उन्होंने कहा कि वो भी 10वीं की परीक्षा की तरह उस 12वीं की परीक्षा को भी रद्द किया जाना था। उसका मूल्यांकन भी जो इंटरनल असेसमेंट है, जो ऑनलाइन तरीके से चाहे ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया अपनाया जाए, उसी के आधार पर मूल्यांकन कर छात्रों को प्रमोट कर देना चाहिए था।